पीरिट्स एक ऐसा विश है जिसके बारे में जानकारी सभी को चाहिए लेकिन खुल कर बात कोई भी नहीं करना चाहता जमाना इतना बदल गया है लेकिन इसके बावजूद इसका नाम सुनकर लोगों के चहरे के रंग उड़ जाते हैं लोग भागते हैं इस टॉपिक पर बात करने से इसलिए तो लोग आज भी इससे जुड़े भ्रम पाल कर बैठे हैं जैसे पीरिट्स में कोई महिला अचार छूले तो अचार खराब हो जाते हैं वगएरा वगएरा लेकिन एक दावा ऐसा है जिसे महिलाएं भी मानती हैं पीरिट्स में महिलाओं को बाल नहीं धोना चाहाए। अब इस बात में कितनी सचाई है ये भी आपको बताते हैं दरसाल पीरिट्स को लेकर एक दावा है जो बड़े ही जूर शोर से फॉलो किया जाता है वो ये है कि पीरिट्स में अगर महिलाई बाल धोती है तो वो infertility की शिकार हो सकती है यानि मा बनने में दिक्कत आएगी हाला कि कुछ लोग इसे मिथ मानते हैं तो कुछ लोग सच पीरिट्स में बाल ना धोने की सच्चाई बाल ना धोने के पीछे का तर्क ये दिया गया कि ऐसे वक्त में महिलाओं के शरीर का तापमान काफी जादा रहता है अगर इस बीच महिलाओं बाल धो लेती हैं तो शरीर का तापमान कम हो जाता है जिस वजह से bleeding नहीं होती और महिलाओं को अंद्रूनी बीमारी हो जाती लेकिन कुछ reports का मानना है कि ये मातर एक myth है क्योंकि नहाने या बाल धोने से परहेज करने का कोई भी वैग्यानिक प्रमान नहीं वहीं विशेशग्य का कहना है कि सर की तवचा और पूरे शरीर की तवचा वास्तव में waterproof होती है तो uterus तक ठंडक पहुँचने का कोई सवाल ही नहीं उठता पुराने जमाने में इस वजह से भी बाल धोने की मना ही अब कुछ लोग कहते हैं कि बाल ना धोने की प्रथा बहुत पुरानी इसलिए से अभी तक follow किया जाता और ऐसा सच भी है कि बाल ना धोने वाली बात पुराने समय से चली आ रही इसके पीछे भी एक तर्क है दरसल पहले के समय में आज जैसी सुविधाय नहीं थी महिलाओं को बाल धोने के लिए नदी या तालाप के किनारे जाकर नहाना पड़ता था ऐसे में पीरिट्स के दौरान बाहर जाने के लिए महिलाओं को मना किया जाता था ताकि उन्हें शारिरिक रूप से कोई परिशानी ना हो क्योंकि पहले से ही वो हैवी फ्लो से गुजर रही होती यही कारण था कि महिलाओं बाल नहीं धोती थी पीरिट्स में नहाने के फायदे, डॉक्टर्स के मताबिक पीरिट्स में महिलाएं बाल धो सकती है, बलकि बाल धोना और नहाना अच्छा है, क्योंकि इससे आप संक्रमर्ण से बच्चती हैं, आपको बैक्टीरियल समस्याएं होने का खत्रा कम रहता है, तो इस तरह से आप स